हाईलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरा एक्टूब चैनल सूबा श्टडी पे आज हम लोग पढ़ेंगे जो अस्पार्क बुक का सार संगरा कोश्चन है उसका अगला पट तो चलिए शुरू करते हैं एसाई मातरक में बोट्स मान नियतांग का मान किया है तो एसाई मातरक में बोट्स मान नियतांग के मान हो जाएगा एक पॉइंट तीन आठ गुणे दोस के पावर तेश जूल पर केलिविन मेटी में नमक की उँचे सरदर्ता में उगने वाले पोधे को क्या कहते हैं तो उसे कहते हैं लावर मिर्दो भीद यानि कि हैलोफाइट धवनी सबसे तेज संच्रह किसमे करती है तो ये करती है ठोस में बसंती करण के लिए अनुकूलल करा के बसंती करण के लिए अलुकूलतम तपमान कितना होना चाहिए तो पांच डिगरी सेल्शियस लेकर दस डिगरी सेल्शियस तक आगे देखेंगे एलकेन के सही आईउपी 20 परकार के बल्ब में उड़जा की खपत सबसे कम होती है तो यह होती LED में LED के फूल फर्म हो जाएगा Light Emitting Diode स्वेथ परकास की एक की रण काच के प्रिज में पर आप्तित होती है कौन सा परकास रण काच के प्रिज में से गुजरने पर अधिक्तम बिच्णित होता है तो यह अधिक्तम बिच्णित कौन सा होता है तो बैगनी कौन सा तो बैगनी आगे देखेंगे आगे हो जाएगा अस्टेनलेस अस्टिल का संगठक तत्वे कौन कौन सा है ती हो जाएगा आईरन, कुरोमियम और नीकेल जो अस्टेनलेस अस्टिल है ये मिश्रण है आईरन का, कुरोमियम का और नीकेल का भारत में बन ने जिव संडक्षन अधनियम कीस वर्स लागू किया गया तो भारत में बन ने जिव संडक्षन अधनियम 1922 इसमी में लागू किया गया था और वही कहागा बन सनक्षन अद्नियम कब लाया गया था 1982 में परियावरण सनक्षन कहागा 1986 हो जाएगा और बन जीर सनक्षन 1972 भार का SI मतरक क्या है? तियो जागा निव्टन जम्मू यो कास्मीर में खारे पानी की जील कौन सी है? तियो जागा डल जील दश्मी भारत की सबसे उची चोटी कौन सी है तो यह जागा अनाई मुदी जिसकी उचाई कहएगा तो 2696 मीटर है लास्की के विचार संप्रभुत्ता क्या है तो बहूल वादी आर एम वर्ड आर एम वर्ड और जेम से थामसं कौन सी भूराजा से विवस्ता से समबंधी थैं तो यह समबंधी थैं अस्थाई बंदवस्त से अस्थाई बंदवस्थ बंगाल में कहेगा 1793 में किसने लाउ किया था 1793 में बंगाल में अस्थाई बंदवस्थ लाउ किये थे लोड कानवालिस सिंदू सभयता के किस अस्थल से सूती बस्थ रहके साक्षे प्राप्थ हुए हैं तो यह प्राप्त हुए हैं महांजो दाड़ों से और यहां से नर्तकी के कांसे मूर्ती भी प्राप्तुगा है ब्रेल पदती में बिंदू कित पैटान की संखिया कितनी होती है तो यह होती है तीर सर्थ है आगे देखेंगे अगला कोशन हो जाएगा मूर्गे वो अंडों का अत्याधिक उतपादन होना क्या कालाता है तो इसे कहोते हैं रौजद करांती राज़त करांती के समवंद किया है तो ये इसका समवंद हो जागा अंडा से गौन मेटल कि इसकी मिस्रिधात होता है तो गौन मेटल ये तमबा, टीन और जास्ता का मिस्रून होता है इसे समवंदित होता है एक जर्मन सिल्वर जर्मन सिल्वर की इसका मिस्रान है तो कॉप और जिंक और निकेल का अनिकि जास्ता तामबा और निकेल का गौन मेटल में हो जाएगा तामबा जास्ता और तामबा जास्ता और तीन हो जाएगा गौन मेटल में जर्मन सिल्वर में कहेगा तो तीन के जगापन निकेल होता है दंडर काहां इस्तित है तो इस्तित है डियागों गर्सिया में और हिन्द माहसागर के सबसे बड़ा द्वीप कैगा तो मेडा अधा स कर न गए नर घृता है उसे कहते हैं अना बृत बीजी, वो पादप जिसमें बीज फलों के भीतर होते हैं तो उसे अबृत बीजी कहते हैं और जो पादप नगन होते हैं नगन बीज वाले उसे कहते हैं अना बृत बीजी, सवादबाद सिधान्त का संबंध किस धर्म से हैं तो ये जैन धर्म से, देखेंगे ब्रिटेन द्वारा चीन बिजय की शुरुआत किस यूध से हुई तो अफिम यूध से आगे देखेंगे आगे है एक इलेक्ट्रोन एउ पोट्रोन की दो बोगलीत रंगधरे समान है तो किसका बेग अधिक होगा तो इलेक्ट्रोन का बेग अधिक होगा और नवीकरण ये उर्जा का सुरूते क्या है तो कोईला और नवीकरण ये उर्जा का सुरूते है पानी से बनने वाले बुलबुले में जो चमक होती है वो किस प्रक्राम के कारण होती है तो प्रक्राम काईगा तो परकास के पूर्ण आंत्रिक प्रवर्तन के कारण चमक होती है और रंगहीन किस के कारण दिखाई देता है तो ब्यक्ति करण के कारण रंगहीन दिखाई देत सर्वाराइट के जांच वह लुँक्सुंicana बिए पर बावित करता है एकट सरत और होता है जिवाणों के कारण इस्पीनिंग जेनी की खोज किस नहीं की थी तो यह किये थे जेम्स हार ग्रीब जे जेम्स हार ग्रीब जे वर्स दुएर 11 के जनगरना के अनुसार बिहार में सरवाधिक जनसंख्या गोनाते वाला जीला कौन सा है कम जनसंख्या गोनाते वाला जीला के अनुसार आगे देखेंगे कुमार गंधर में के संगीत की मूखे बिशेश्ता किया थी तो मलावा लोकदुन और हिंदुस्तानी सास्त्री संगीत जो कुमार गंधर थे यह सबसे अच्छा गायक किसे मानते थे तो लाता मंगेसकर को अमलिये जठा रस किसके द्वारा अस्त्रावित होता है तो ये अस्त्रावित होता है अमासय से अमलिये जठा रस कि किसके द्वारा अस्त्रावित होता है अमासय के द्वारा जब कई वस्तो मुख्त रूप से पिरित्वी की और गिर्ती है तो उसकी कुल उर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता है कुल उर्जा नियत रहती है आलो किया है तो आलो रूपांतरीत तन्ना है आलो में बलाइट हार्ट रो किसके कमी सोता है तो ओक्सीजन की कमी से मगद की राधानी कहां पे थी? मगद की राधानी थी गरीवरीच आगे देखेंगे आगे हो जाएगा यह कथन किसका है कि पारकिर्तिक अवस्ता में जीवन एका की दरीद अप भीत्र असब और छाणिक था तो यह कथन हो जाएगा होब्स का या किसका कथन है कि पारकिर्तिक अवस्ता में जीवन एका की दरीद्र अपबीत्र असवे और छाणिक था तो ये कथन है होब्स का रामचंद्रे सुक्ल द्वारा राचित कवीता की परक निबंध का मूल भाव किया है तो कवीता का अर्थ बताना अन्ता सुवसन तभी होता है जब वामणडलिये दाब से फेपड़ो का दाब क्या होता है तो कम होता है अन्ता सुवसन तभी होता है जब वामणडलिये दाब से फेपड़े का जो दाब है कम होता है मौलिक अधिकारों के परवर्तन के लिए याचिका किसके द्वरा जारी किए जा सकती है अगे देखेंगे राजकोशिय घाटे को कैसे परिभासित किया जा सकता है तो राजकोशी ये घाटे को परवासित किया जा सकता है राजकोशी ये घाटा बराबर कूल बयाए माइनस कूल पराप्ती यानि कि आपको राज किसी ये घाटा हो रहा है कूल बयाए ज्यादा है और कूल पराप्ती किया है कम है ब्राइफाइटा पादप समानतों किन आवासों में पाई जाते हैं तो ये पाई जाते हैं नम एव चायादार आवास में भारत की बिदेशी नीती किस पर अधारित है तो ये गुट निर्पेक्षता की नीती पर अधारित है गुट निर्पेक जो अंदोलन था इसका गठन वता 1961 में कहाँ पे तो बेलगरेड में भारत के समीधान में चुनाव पनलाडी का प्रोधान कीन अनुछेद में किया गया है तो चुनाव आयो काउलेक अनुछेद 324 से 29 तक मिलता है भारत में चुनाव आयो गठन वता जन्वरी 1950 में आगे देखेंगे किसको गुलुकोज के साथ गरम करने पर रोजत दरप्रम बनता है तो टॉलेन अभी करमक को गरम करने पर रोकेट किसके सनवक्षन के सिधान पर कारे करता है तो रेखिये सनवेक सनवक्षन पर कारे करता है सोनार में कौन सी तरंग परियुक्त होती है तो परासरब्र तरंगे सोनार में परियुक्त होता है मीरा बाई का जनम कहां पे हुआ था तो राज अस्तान के जोदपूर में किविनो फॉर्म सब्दावली का समद किससे है मेसो पोटामिया वस्तु काला से आगे देखेंगे आगे हो जाएगा बिहार में 1857 की करांती कहां से शुरू हुआ था तो ये देवगर जीले के रोणी नमक अस्तान से उस समय जो देवगर था बिहार में ही था बरतमान में जहरकंड में है जहरकंड बिहार से अलग वा था 15 नमबर 2020 में है आगे देखेंगे कुणाक के नाटक कभी कौन थे कुणाक के नाटक कभी काएगा तो जगदिश चंद्रे माथूर हो जाएगे कुणाक के सुरे मंदिर ये कहां पिष्थी थे तो उडिशा में काला सो के कौन से बंस के सासक थे तो ये सी सुनाग बंस के सासक थे आंद्रे पर्देस के गठन के समय एन पर्देस के गठन के समय फहासा जोड़ी गयी, तो तेलगु भषा जोड़ी गई थी। पावापुरी में महाभीर स्वामी की मिलित्तु हुआ था 468 इसा पूर्व में, महाभीर के जनम का कहां पर हुआ था, तो महाभीर के जनम हुआ था बैसाली बिहार में, बैसाली बिहार में हुआ था कौब 540 इसा पूर्व में, 540 इसा पूर्व में महाभीर का जनम हुआ था बीश्वे सवस्त संगठन के गठन हुआ था 7 अप्रील 7 अप्रील 29 अप्रील 48 में भारत में BTA वर्स कब शुरू होता है तो भारत में BTA वर्स 1 अप्राइल से लेकर 31 मार्ज तक होता है और RVA के BTA वर्स 1 जुलाई से लेकर 30 जुन तक रहता है भारती रिजर अप्राइन का मुख्याले कहां पर है तो मुबई में है पहले इसका मुख्याले था कुलकाता में और 1913 में RVA के मुख्याले कलकाता से अटा कर मुबई ट्रांसफर किया गया गहनानंद किस का विधरा के कभी थे तो रिक्ती मुक्त का विधरा के कभी थे आगे देखेंगे जिसमें वस्तु का किवल एक विक्रेता होता है ऐसे बजार की स्थिती कैसी होती है तो ऐसे बजार को एक अधिकार करते हैं पेन तथा सियाही की मांग को क्या का जाता है तो इसे कते हैं संजुक्त मांग। संकराचारी के द्वारा चार मठो का निर्माड किस धर्म के प्रतिष्टा के लिए किया गया सनातन धर्म के प्रतिष्टा के लिए किया गया था। सिराजु दौला और ब्रिटिस के बीच पलासी का युद कब हुआ था? सिराजु दौला और ब्रिटिस के बीच पलासी का युद 23 जुन 1757 को हुआ था? अली नगर की संधी अंग्रेजों के साथ सिराजु दौला ने कब की 9 फरवरी 1757 को मुद्रा के आंत्रिक मुलाई का अर्थ क्या है तो मुद्रा की कराय सकती आगे देखेंगे आगे हो जाएगा छोब मंडर की उजाई कितनी होती है तो 8 से 12 किलोमीटर गन्ना का सरवादिक उत्पादर करने वाला देश कौन सा है तो ब्राजील हो जाएगा गुप्त बंस के संस्थापक कौन थे गुप्त बंस के संस्थापक थे सीरी गुप्त गुप्त बंस के वास्तिविक संस्थापक कहेगा तो चंद्र गुप्त प्राथम थे जय जवन जय किसान के नारा किसने दिया था लाल बादुर सास्त्री दिये थे और जय जवन जय किसान जय बीगयन के नारा दिये थे अटल विहारी बाजबेही और्थ सास्त्र में उत्पादन का मतलब क्या है तो और्थ सास्त्र में उत्पादन के मतलब हो जाएगा उपयोगिता बनाना उत्पादन का सक्रिय साधन क्या है तो यह हो जाएगा स्रहम आगे देखेंगे अगला कोशन हो जाएगा पेट्रोल की से मापा जाता है तो यह मापा जाता है लीटर में पेट्रोल की गुनवादा के जाच के निये औक्टेन संख्या की जाच होती है चाई का सरवादिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है तो यह जाएगा चीन गोतम भूत की मिरित्व कहाँ पेवी थी गोतम भूत की मिरित्व गता कुसी नगर उतर परदेश कौब्ट चांसो तिरासी इसा पूर्वे इंका जनाम वाथा लूमबीनी नेपाल कौब्ट पांसो तिरसट इसा पूर्व में पांसो तिरसट इसा पूर्व में गोतम भूत के जनाम वाथा लूमबीनी नेपाल मिरित्व गता कुसी नगर उतर परदेश चारसो तिरासी इसा पूर्वे पोखरण किया है तो पोखरण राजस्तान का एक नगर है और भारत का जो पहला परमानुद प्रदिक्षा हुआ था 18 माई 1904 को यह हुआ था पोखरण राजस्तान से और इसका कोड़ नम किया था तो अस्माइलिंग बुद्धा था गोवा में पहला सासन किसका था तो गोवा में पहला सासन के थे पूर्त गालीयों ने सुधराष्टी उत्पाद का मुल्यांकन कैसे किया जाता है तो सुधराष्टी उत्पाद का मुल्यांकन एन एन पी बराबर जी एन पी माइनस मुल लहरास से होता है भारतिय समिधान पूर्त किस तीथी से लागू हुआ भारतिय समिधान पूर्ता लागू हुआ था 26 जनवर नीम्ने सदन कहेगा तो लोग सबाँ और उंचे सदन हो जाइगा राजेसबा, अंग कहेगा भारती संसत के कितने अंग है तो तीन अंग है लोगसबा, राजेसबा और राष्टपति, आगे देखेंगे अगला कोशन हो जाइगा, किस काल या यूग में पथर के अजार सबसे पहले पाए गए थे तो ये पाए गए थे पूरा पासर काल में पासर काल में पहये का अभिस्कार हुआ और इसमें अस्थाई जीवन जीने की सुरुवात हुई और क्रिशी के भी शुरुवत नवपासर काल में ही हुआ था पूर्त गालियों द्वारा काली कट से ले जाये जाने वाले काली कट के सूती कपड़े इरोप में आमतर पर क्या कहलाते थे ते इरोप में कैली को कहलाता था आठ गराओ में बूध सूरे से कौन से अस्थान पर इस्तित है तो जो आठ गराओ में बूध है ये सूरे से सबसे नजदी गरानी के पहला गरा है आठ गराओ में बूध सूरे से कौन सा अस्थान पर है तो आठ गराओ में जो बूध है सूरे से पहले अस्थान पर है और सूरे से दूरी के अनुसार देखते हैं, सभी गरहों को देख लेते हैं, सूरे से सबसे पहला एनिक नाजदिक गरह हो जाएगा बूध, उसके बाद हो जाएगा सूक्र, उसके बाद कहएगा तो प्रित्वी हो जाएगा तीसरा नामर पल, प्रित्वी के बाद हो जाएग मंगल उसके बाद हो जाएगा बिरस्पति इसके बाद हो जाएगा सनी इसके बाद हो जाएगा अरूण और लास्ट में हो जाएगा वरूण सूरे से दूरवी के अनुसार गरा हो जाएगा बूध सुक्र प्रित्वी मंगल बिरस्पति सनी अरूण और वरूण अंतिम गरा व और विश्वत रेका तीनु रेका किस महादीब से गुजरता है तो अफिरीका महादीब से बिपील से रणी से समबन्दित वरिष्ट नागरीकों के लिए भौतिक सायता तथा असिस्टेड लिभिंग डिवाइस उपलवध कराने की ये योजना कौन सी है तो राष्टी बयोसरी योजना कपास के रेशे का उपयोग कर कपड़े बनाने की आर्थिक गतिवीधी किस छेत्रक के अंतरगत आती है ये आती है दिरितियक छेत्रक के अंतरगत कौन सी कला ग्रीक बौध कला के नाम से भी जाने जाती है तो गंधार कला ग्रीक बौध कला के नाम से भी जाना जाता है अपरेकी परमाणू हतियार मुक्त छेत्र संधी को और क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं पिलिन डाबा संधी कहते हैं भारत का कौन सा पडोसी देश बर्मा के नाम से भी जाना जाता है तो यह हो जाएगा मैनमार मैनमार 양ी कि बर्मा भारत से ही अलग हुआ था एक्ट 1935 के दोच 1937 में बर्तमां बर्मा के नाम हो जाएगा मैनमार जीन के खोज किसने किया जीन के खोज किये थे जोहनसन 1909 में या जीन सब्सके पॉलिबर परयोग काएगा तो जोहनसन किये थे 1909 में रतांदी किस बीटामिन के कमीस होता है तो यह होता है बीटामिन एके कमीस है नेट्रोन के खोज किसने की नेट्रोन के खोज किये थे जेम्स जैडविक 1932 इसवी में एक वास्प इंजन उसमिय उर्जा को किस में परिवर्थित करता है तो यह करता है यांत्री कुर्जा में ग दूबारे में हिलियम गैस का परियोग होता है गलोबल वार्मिंग किस गैस से होता है तो यह होता है CO2 से आगे देखेंगे आगे हो जाएगा बीदुत धाराम आपने के लिए किसका परियोग किया जाता है तो बीदुत धाराम आपने के लिए अमीटर का परियोग करते हैं ब अर्बो किसलिक एसीड बोट देने वाले मतदताओं के लिए की सियाई का परियोग किया जाता है तो बोट देने वाले मतदाओं के लिए सिल्वर नाइटेट केमिकल युक्ति सियाई का परियोग होता है सक्ति का एसाई मात रख्या है तो यह हो जाएगा वार्ट मानों के हिर तो ये मीठा गुलुकोज या सरक्रा के पाचन में सलाईवा क्या होता है सहायक होता है गुलुकोज का सूत्रे क्या है C6 H12 O6 ये गुलुकोज का सूत्रे है बचा को जलम लेने के बाद कौन सा टीका लगा जाता है तो हेपेटाइटिस B के टीका लगा जाता है जलम लेने के और ये किसको सुरक्ष्या करता है तो लिवर यानी कि एकरीत को डेरी फोर्म में किसका उत्पाद होता है दूध का बीधुत चुंबक किसके बनाए जाता है तो बीधुत चुंबक बनाए जाते हैं नरम लुहा से कौन सा एक लूप्त प्राय औस्धी पादप है इसब गोल ये लूप्त प्राय औस्धी पादप है आगे देख लेंगे आगे हो जाएगा आगे है उसमा गतिकी का प्रथम नियम जिस सनरक्षन के नियम पर अधारित है उसे क्या कहते हैं तो उसे उर्जा का सनक्षन अधनियम कहते हैं वर्षा के बुंदे गोला कार्किस कारण से होती है तो यह होती है प्रिष्ट तनाव के कारण रसाइनिक उर्जा को बिदूत उर्जा में परिवर्थित करने वाले युक्ति क्या कालाती है तो इसे कते हैं बिदूत जेल इस्थिर ताप पर गैस के निश्चित द्रवमान का आयतन कम करने पर दाब क्या होगा तो दाब बढ़ेगा इस्थिर ताप पर गैस के निश्चित दरविमान का आयतन कम्ड करने पर दाब क्या होगा तो दाब बढ़ेगा बीदुत धारा का मातरक क्या होता है तो बीदुत धारा के मातरक होता है एमपियर आगे देखेंगे लोहेप और जोंग लगना किस परकार का परिवर्तन है तो लोहेप और जोंग लगना रासानिक परिवर्तन है एलकेन का रसानिक सुत्र क्या है एलकेन के रसानिक सुत्र हो जाएगा CnH2n पलस 2 और एलकेन के रसानिक सुत्र हो जाएगा CnH2n और एलकेन के कहेगा तो CnH2n माइनस 2 होता है अंतराष्टिय महिला दिवस कब मनाया जाता है अंतराष्टिय महिला दिवस आठ मार्च को मनाया जाता है राष्टिय महिला दिवस कईगा तो तेरो फरवरी को मनाते हैं नौजवान भारत सभा के अस्थापना किये थे भगल सी 1926 में नौजवान सभा भी देता है कहीं कहीं तो इसका अस्थापना किये थे 1926 में भगल सी कौवक के कोशिका भीती का मुखे अभयाई क्या है तो जो कौवक के कोशिका भीती होता है यह बना होता है कायटिन का और सेलुलोज के कहेगा सवाल के कोशिका भीती तो सेलुलोज का बना होता है आगे देख लेंगे पॉलिस दार पासण उपकरण किस यूग की विशेषता है तो नो पासण यूग की भारत के उतरी पस्चमी भाग में सितकाली नवर्षा मुग के रूप से किस कारण से होती है तिये होती है पस्चमी भी जोब से आपातकाल की उद्गोषना हो तब कौन से मूल अधिकार को छोड़कर अन्य सभी मूल अधिकारों के परवर्तन के लिए नियाले में जाने का अधिकार किस अनुछेद के तहत निलंबित रहता है तो अनुछेद उनैस और अनुछेद बीश के तहत का रहा है के आपातकाल के उद्गोषना हो तब कौन से मूल अधिकार को छोड़कर अन्य सभी मूल अधिकारों के परवर्तन के लिए नियाले में जाने का अधिकार किस अनुछेद के तहत निलंबित रहता है तो अनुछेद उनैस अनुछेद बीश के तहत भारत के समिधान की कौन सी अनुसुची द्वारा स्वात्सासी जीला परिसोदों की अस्थापना का प्रोधान किया गया है तियो जगा छटी अनुसुची छटी अनुसूची में ओसम, मेघाले, तिरपूरा तो थम मीजोरम राजे के परसासन के बारे में उलेख किया गया है आगे देख लेंगे एफला बीस का उत्पादन किससे होता है तो एफला बीस का उत्पादन होता है कौबक के द्वारा राज सभा के सदसे के चुनाव की परकिरिया कहां से गराण किया गया है तो ये गराण किया गया है दोचे अफिरिका के सविधान से पीवनी की यूदे किसके मदे लड़े गए पीवनी की यूदे लड़े गए थे रोम और कार्थोज के बीच अनुवांसिक विकार जिसमें केंद्रक के 47 क्रोमोसोम हो जाते हैं कौन सा है ती हो जाएगा डाउन सिंड्रोम अगर डाउन सिंड्रोम होगा तो इसमें क्रोमोसोम की संख्या कितना हो जाता है 47 हो जाता है जेम्स टोबिन के द्वारा पहली बार सुझाया गया टोबिन टैक्स किस लेंद देन पर लगाया जाता था तो करेंसी के लेंद देन पर। जेम्स टोबिन के द्वारा पहली बार सुझाया गया टोबिन टैक्स किस लेंद देन पर लगाया जाता था तो करेंसी के लेंद देन पर। बारात में इसपात उदोग को किस के आयात की पेक्षा होती है, संस्कृती और शिक्षा कादिकार किस अनुशेद में वणी थे तो यह वाणी थे अनुशेद 39 और 30 में आगे देखेंगे किस ने रायत वाड़ी बंदवस्त अरम्ब किया तो थामस मुनरों ने रायत वाड़ी बंदवस्त अरम्ब किये थे पौसिम बांगाल में होने वाली मनसून पूर्व की वर्षा को क्या कहते हैं तो पौसिम बांगाल में होने वाली मनसून पूर्व की वर् यह अस्टरनम के द्वारा जुड़ी होती है, माना में पसलिय के संकिया 645 होता है, प्रतिरोद का भी उतकरम चलागता है, यदि प्रतिरोद की इकाई ओम है, तो चलागता किया होगी, तो इसके ओम इन भड़ी हो जाएगा, जो कर रहा है कि बित्रम होता है तो बित्रम कर देना है निम्तम कारे उस समय होगा जब पींडे को क्या किया जाएगा उधरवाधर रूप से उपर उठाया जाएगा जब सोडियम फॉलोरिन के साथ अभिकिरिया करता है तो क्या होगा जब सोडियम फॉलोरिन के साथ अभिकिरिया करता है तो क्या होगा निर्मित होने वाला याउगिक पीगली हुई अवस्ता में बीधूत का एक सूच आलक होता है वेबसाइट का पहला प्रिष्ट क्या कालाता है तो पहला प्रिष्ट को हॉमपेज करते हैं आगे देख अगे देखेंगे आगे हो जाएगा भौपाल गैस दुरगाटना में कौन सा बिशक्ता गैस का रिषा हुआ था भौपाल गैस दुरगाटना में कौन सी बिशक्ता गैस का रिषा हुआ था मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का और कब हुआ था तो तीन दिसंबर 1984 को वो था इसका सुत्र जगा C2H3NO निर्भी रोध निर्वाचित होने वाले भारत के प्रथम राष्पती कोन थे निर्भी रोध चुने गए भारत के प्रथम राष्पती हो जाएंगे N सजीव रेड़ी यहनिक निलम सजीव रेड़ी भारत में बजार नियंतरन प्रंगाल किस सुल्तान द्वरा लाव की गई थी अलाव दिन खिल्दी के द्वरा आगे देख लेंगे अकबर के 5668 इस्वी में चितल पर आक्रमण के समय मेवाल का सासो कौन था तो मेवाल के सासो को जैंगे राणा उदैसी अकबर के 5668 इस्वी में चितल पर आक्रमण के समय मेवाल के स लोगसवा में प्रथम विपस के नेता कौन थे तो ये थे रामसुबग से और प्रथम लोगसवा के विपस के नेता जिने मनेता प्राप्त हुआ था तो ये थे वासुदेव बलवन्त फाड़के गलुकोज का एक अणू एंजाइम उत्परेलित शिरिंखलाओ की अविकरिया द्वारा पाइरुबिक आमले के दो अणू में तूट जाता है इस परकिरिया को क्या करते हैं तो इसे करते हैं गलुकोज का एक अणू एंजाइम उत्परेलित शिरिंखलाओ की अभिकरियाओं द्वारा पाइरुबिक आमले में के दो अणू में तूट जाता है इस परकि क्रिया को क्या करते हैं तो इसे करते हैं गलाइकोलेसीस गा रोग कहाशी जय अंतिया पहारिया किस राजय में is ㅋㅋㅋㅋ यह मेघाले में is कर सकती है राज सबा साधारन विदयक को अधिकतम कप तक लमीद कर सकती है तो 6 मा तक और वही धन विदयक को कप तक रोकेगी तो 14 दिन तक उपराश्पती के द्वारा किसी अपराद में धन्ड को कुछ समय के लिए निलंबर करना किया कालाता है तो इसे कहते हैं प्रतिलंब बिच सन्वनी संपर्क बनाने संपर्क बनाने वाले संरचना को क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं प्ले सेंटा निके अपरा भुरून और गर्भासे की बिच सन्वनी संपर्क बनाने वाले संरचना को क्या कहते हैं तो प्ले सेंटा कहते हैं मिनी माता रोग किसकी सिवन से होता तो पानी में पारा के अधिक्ता से मिली माता रोग होता है। प्रणा के नियम से समन्दित है। यह इस वीडियो के लास्ट कोचन है। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा है। तो लाइक कर दें। चैनल पना हैं तो सस्क्राइब कर दें। कुछ सुझावयों सला देना है। तो कॉमेंट करके जरूर बताएं। और इसका पीडियो चाहिए तो डिस्क्रीप्शन में टेलिग्राम के लिंक है। वहाँ से डाउनलोड कर लें या टेलिग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं सुझावयों स्टोटी। थैंक्यू।